तो भाई लोग आप सबको तो पता ही होगा जो न्यूजीलैंड है वो गया है इंग्लैंड के दौरे पर, जहां पे उसे पहले T20 series खेलनी है, फिर खेलना है ODI। तो आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं जो पहला T20 match खेला जाएगा इसमें कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो सबसे ज़्यादा रन ठोकेंगे, कौन से ऐसे गेंदबाज हैं जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे। तो भाई लोग आप खुद सोचो, अगर हमें इसका पता चल गया कौन से प्लेयर रन मारेगा, कौन से प्लेयर विकेट निकालेगा, तो फैंटेसी क्रिकेट की जो विनिंग टीम है उसे बनाने में आसानी होगी ना। हाँ जी बिल्कुल आसानी होगी। और दोस्तों ये जो मैच है ना Riverside Ground Chester-le-Street में खेला जाएगा। तो यहाँ का पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, यहाँ के मैदान के हिसाब से कौन से प्लेयर चलेंगे, कौन से प्लेयर फ्लॉप हो जाएंगे, ये भी जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है ना, तो चलो फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं और जानते हैं दोनों टीमों की पॉसिबल Playing 11 क्या होगी आज के इस मैच में। अगर हम यहाँ पे इंग्लैंड की बात करें तो जोस बटलर कप्तान के साथ जॉनी बेयरस्टो ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पे आपको बेन डकेट दिखेंगे। चौथे नंबर की बात करें हैरी ब्रूक, पांचवें नंबर पर लियाम लिविंगस्टन, छठवें नंबर पर मोइन अली, सातवें नंबर की बात करें तो सैम करन, आठवें नंबर पे आपको यहाँ पे ल्यूक वुड दिखेंगे, नौवें नंबर पे गस अटकिंसन डेब्यू करते हुए दिख जाएंगे, 10वें नंबर की बात करें तो आदिल रशीद और 11वें नंबर की बात करें तो जोश टंग, ये भी डेब्यू कर सकते हैं, अपना पहला पहला मैच खेल सकते हैं। तो दोस्तों ये हो सकती है इंग्लैंड की इस मैच की पॉसिबल Playing 11। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे न्यूजीलैंड की बात करें तो फिन एलन के साथ डिवेन कनमो ओपन करते नजर आएंगे। तीसरे नंबर पर टिम सेफर्ट, चौथे नंबर की बात करें मार्क चैपमैन दिखेंगे, पांचवें नंबर पर ग्लेन फिलिप्स, छठवें नंबर की बात करें डेरल मिशेल, सातवें नंबर पर जिमी निशाम, आठवें नंबर पर आपको मिशेल सेटनर दिखेंगे, नौवें नंबर की बात करें तो टीम साउदी कप्तान, 10वें नंबर पर आयस सोडी और 11वें नंबर पर लॉकी फर्ग्यूसन। तो ये हो सकती है न्यूजीलैंड की इस मैच की पॉसिबल Playing 11। दोस्तों पहला पहला मैच है तो एक आधा दो प्लेयर ना ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन आप चिंता ना करो क्योंकि मैच स्टार्ट होने के 2 से 3 घंटे पहले इस मैच की जो फाइनल Playing 11 है ना वो मेरे Telegram पे मिल जाती है। भैया बस Playing 11 थोड़ी ना मिलेगी आपको, इस मैच की Dream11 की विनिंग टीम मिलेगी मेरे Telegram पर, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन, तो जरूर ज्वाइन करें। बस फेक से बचें क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहां पर जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो हमारे पास दोनों टीमों की Playing 11 आ गई। अब जानते हैं इसमें से कौन से भाई साहब चलेंगे, कौन से भाई साहब हो जाएंगे फ्लॉप। लेकिन उससे पहले ना पिच के बारे में जान लेते हैं तो और भी ज़्यादा मजा आएगा। तो यहाँ के मैदान पर अभी तक 3 T20 match खेले गए, जिसमें से 2 मैच में टारगेट डिफेंड हुआ, एक मैच में टारगेट चेज। तो 3 मैचों में चेज और डिफेंड का ज़्यादा हम अंदाजा नहीं लगा सकते। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 163 163 रन, मतलब मीडियम स्कोरिंग मैच होता है। तो बल्लेबाज और गेंदबाजों को ना थोड़ा सा बैलेंसिंग तरीके से अपनी टीम में रखना होता है, किसको रखना है किसको नहीं रखना वो आगे जानेंगे। थोड़ा सा Pitch Report के बारे में हम और जान लेते हैं। तो इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 195, जो कि टीम इंग्लैंड के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 118 7 विकेट, ये भी टीम इंग्लैंड के नाम पर है। अगर हम यहाँ के मैदान पे हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें तो 118 रन जिसे साउथ अफ्रीका ने इंग्लैंड के सामने 2012 में किया था। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो 176 जिसे वेस्टइंडीज ने इंग्लैंड के सामने 2017 में किया था।
भाई लोग यहाँ का जो सरफेस है ना वो ग्रोस है। ग्रोस होने की वजह से होता क्या है कि शुरू में जो तेज़ गेंदबाज होते हैं ना, जो उनकी बॉल होती है सीम के साथ स्विंग करती है और एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है, तो बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है शुरू के 3-4 ओवर। लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है बॉल की शाइनिंग खत्म होती है, जो बॉल होता है ना बैट पे भी आने लग जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ग्रोस सरफेस के साथ साथ ना थोड़ा सा ड्राई भी हो जाता है, मतलब जब सरफेस यूज हो जाएगा, बॉल पुराना हो जाएगा, तो जो स्पिनर्स गेंदबाज है या जो तेज़ गेंदबाज वेरिएशन करते हैं ना, नकल बॉल स्लोवर का अच्छे से इस्तेमाल करते हैं, उनको भी थोड़ा बहुत यहाँ पे हेल्प करने लग जाती है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 60 मीटर से 82 मीटर की, मतलब एक साइड की बाउंड्री बड़ी है, एक साइड की छोटी है, तो ऐसे में बड़ी बाउंड्री के साइड चौके छक्के लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, विकेट जाता है। तो इस हिसाब से देखें तो जो तेज़ गेंदबाज खास करके न्यू बॉल से स्विंग करवाते हैं और साथ में वेरिएशन करते हैं डेथ ओवर में या मिडिल में, उनको अपनी टीम में रखना है। स्पिनर्स गेंदबाजों की बात करें जिनके पास एक्सपीरियंस है, जो सही लाइन लेंथ से गेंदबाजी करते हैं, उन स्पिनर्स गेंदबाजों को अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। बल्लेबाजों की बात करें जो स्टार्टिंग में बल्लेबाजी करने आते हैं, अगर वो स्विंग के सामने फंसते हैं तो उनसे थोड़ा सा बच के रहें। अगर स्विंग के सामने नहीं फंसते तो उनको रख लेना चाहिए, क्योंकि जब बाद में बॉल स्विंग करना बंद कर देगा तो जब शुरू में नहीं फंसते तो बाद में रन तो मारेंगे मारेंगे। मिडिल ऑर्डर के जो बल्लेबाज है ना वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, और खास करके ऑलराउंडर यहाँ के पिच पे। ऐसा करते हैं ना, एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं, फिर मजा भी आएगा और आपको समझ में भी आएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे जोस बटलर की, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 414 बनाए। गजब का प्लेयर है T20 में, आज के टाइम पे इनसे बढ़िया प्लेयर तो मुझे कोई नजर ही नहीं आता। और बात करें न्यूजीलैंड के सामने 278 रन बना चुके, ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर चुके हैं पहले भी न्यूजीलैंड के सामने जोस बटलर। हालांकि चेस्टर-ले-स्ट्रीट के मैदान पे इन्होंने 3 मैच खेला, 36 36 रन बनाए। इस मैदान पे जो जोस the boss है उनकी जो परफॉर्मेंस है वो कुछ खास नहीं है। टीम सऊदी और मिशेल सेटनर के सामने काफ़ी बार फंसते हैं कौन, जोस बटलर। लेकिन मुझे लगता है जिस तरह की फॉर्म में, जिस तरह के बल्लेबाज हैं, क्योंकि द 100 में भी बढ़िया परफॉर्मेंस करके आए हैं, तो आज के भी मैच में 60-70 की पारी खेल सकते हैं जोस बटलर, और साथ में विकेट कीपिंग करेंगे तो वहां से भी आपको कैच या स्टंपिंग करके पॉइंट्स दे सकते हैं। तो जोस बटलर को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। जगह देने के साथ साथ हो सके तो इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कर दें। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 347 रन बनाए, 10 में 347 रन। जिस तरह के बल्लेबाज है जॉनी बेयरस्टो, उस हिसाब से तो मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है। न्यूजीलैंड के सामने इससे पहले 155 रन बना चुके हैं, जो कि ना बहुत ज़्यादा अच्छा कह सकते हैं ना बहुत ज़्यादा खराब कहेंगे। चेस्टर-ले-स्ट्रीट मैदान पे 2 मैच खेला, 42 रन बनाए, मतलब इस मैदान पे भी जॉनी बेयरस्टो की जो परफॉर्मेंस है वो कुछ खास नहीं है। आयस सोडी और लॉकी फर्ग्यूसन के सामने जॉनी जॉनी यस बाबा फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में लंबी पारी तो ना खेलेंगे, लेकिन 30, 35, 40 रन की ताबड़तोड़ पारी खेल सकते हैं या स्लो मोशन में खेल सकते हैं, लेकिन 30, 35, 40 रन बना के आपको जॉनी बेयरस्टो देंगे। तो जॉनी बेयरस्टो को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बेन डकेट की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 281 रन बनाए, 10 मैच 281 रन बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं कह सकते। Tim Southee and Adam Milne के सामने ये थोड़ा सा फंसते हैं, मुझे लगता है बेन डकेट आज के मैच में फंस जाएंगे, ज़्यादा लंबी पारी या छोटी पारी भी ना खेल पाएंगे, मतलब 5, 10, 15 बना के चले जाएंगे। तो I think Ben Duckett से हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे हैरी ब्रुक की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 248 रन बनाए, 10 मैच 248 रन, ये भी कुछ खास नहीं है। और न्यूजीलैंड के सामने इससे पहले एक मैच खेला, 7 रन बनाए थे, मतलब न्यूजीलैंड ने अपने सामने हैरी ब्रुक के चलने वलने ना दिया। टीम सऊदी एंड ISOD के सामने ये थोड़ा सा फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है हैरी ब्रुक आज के मैच में बढ़िया पारी खेल के जाएंगे, मतलब लंबी पारी ना खेलेंगे लेकिन 35-40 रन या 50 रन बना सकते हैं। तो हैरी ब्रुक को अपनी टीम में हमें जगह देनी चाहिए। एक चीज़ और है, जब हैरी ब्रुक टिकते हैं ना तो ये अक्सर लंबी पारी खेल के भी जाते हैं, तो मतलब अगर 2-3 टीम बना रहे ना तो एक आधा टीम में इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी हैरी ब्रुक को ट्राई कर सकते हैं, बाकी टीम में तो इनको रखना ही चाहिए। लियाम लिविंगस्टन की बात करें तो आखिरी की 10 मैच में 286 रन बनाए, 4 विकेट निकाला, 10 मैच 286 रन कुछ खास नहीं है, विकेट भी मतलब कुछ ज़्यादा ना मिला लियाम लिविंगस्टन को। न्यूजीलैंड के सामने इससे पहले 38 रन बना चुके हैं और 2 विकेट ले चुके हैं, तो मतलब न्यूजीलैंड के भी सामने जो लियाम लिविंगस्टन है ना इनकी परफॉर्मेंस अभी तक कुछ खास नहीं रही है। टीम सऊदी एंड और लॉकी फर्ग्यूसन के सामने ये थोड़ा सा फंसते भी हैं और मुझे लगता है आज के मैच में जो लियाम लिविंगस्टन है ना वो ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस कर भी ना पाएंगे, ना तो बल्ले से ना तो गेंद से, क्योंकि अभी जो द 100 गया उसमें एक आधा मैच में बढ़िया पारी खेली थी, नहीं तो अक्सर सभी मैचों में फ्लॉप ही दिखे, गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा कम करी। तो लियाम लिविंगस्टन से हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मोइन अली की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 220 रन बनाए, 7 विकेट निकाला, 220 रन 7 विकेट मोइन अली ने निकाले। न्यूजीलैंड के सामने इससे पहले 108 रन बना चुके हैं, 3 विकेट ले चुके हैं, तो मतलब मोइन अली की जो परफॉर्मेंस है न्यूजीलैंड के सामने वो कुछ खास नहीं है। आयश सोडी और टीम सऊदी के सामने ये भी फंसते हैं, कौन? मोइन अली। और मुझे लगता है ये भी ना आज के मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस ना दे पाएंगे, ना तो बल्ले से ना तो गेंद से, तो मोइन अली से भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे सैम करन की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 194 रन बनाए, 13 विकेट निकाला, मतलब रन तो थोड़ा सा कम कह सकते हैं लेकिन विकेट सभी मैचों में 1-2 निकाल के देते हैं सैम करन। इसके अलावा न्यूजीलैंड के सामने 41 रन बनाए और 8 विकेट निकाला। बल्लेबाजी की बात करें तो न्यूजीलैंड के सामने सैम करन की कुछ खास नहीं है, लेकिन गेंदबाजी की बात करें तो ठीक ठाक करी है, बहुत अच्छी नहीं कह सकते लेकिन ठीक ठाक करी है। बल्लेबाजी करते टाइम लॉकी फर्ग्यूसन और आयश सोडी के सामने थोड़ा सा सैम करन फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में सैम करन आपको ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देंगे, मतलब 1-2 विकेट भी निकाल के देंगे और हो सकता है आपको 20, 25 या 30 रनों की पारी भी खेल के दें। कौन? सैम करन। तो सैम करन को हमें आज के मैच में अपनी टीम में रखना चाहिए और 2-3 टीम बनाना है तो एक आधा टीम में इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे लुई वुड की बात करें जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 15 विकेट निकाले, 10 मैच 15 विकेट, मतलब सभी मैचों में 1, 2 या 3 विकेट लेके जाते हैं। ल्यूक वुड बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में एक आधा विकेट तो मिल जाएगा ल्यूक वुड को, लेकिन इसके साथ साथ ना ये थोड़ा सा महंगे साबित होंगे। कौन? Luke Wood. तो ल्यूक वुड से हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी गस अटकिंसन की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट निकाला, मतलब ठीक ठाक गेंदबाजी करके आ रहे हैं, 1-2 विकेट निकाल लें और इनका डेब्यू होगा। और मुझे लगता है जो लड़का डेब्यू करता है ना अक्सर बढ़िया गेंदबाजी या बल्लेबाजी करके देता है। तो गस अटकिंसन आज के मैच में 2-3 विकेट निकाल सकते हैं, तो गस अटकिंसन को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। आदिल रशीद की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट निकाले, 10 मैच 14 विकेट, मतलब आदिल रशीद भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, सभी मैचों में 1-2 विकेट लेकर जाते हैं। न्यूजीलैंड के सामने इससे पहले 8 विकेट चटका चुके हैं, तो मतलब न्यूजीलैंड के भी सामने ठीक ठाक गेंदबाजी कर चुके हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कर सकते। लेकिन चेस्टर ले स्ट्रीट के मैदान पे एक मैच खेला आदिल रशीद ने 3 विकेट निकाला, मतलब ये जो मैदान है आदिल रशीद साहब को काफ़ी ज़्यादा पसंद है और मुझे लगता है आज की भी मैच में 1, 2 या 3 विकेट भी ले सकते हैं। तो आदिल रशीद को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे जोश टंग की बात करें तो ये भी डेब्यू कर सकते हैं, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट निकाले। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस तो नहीं कह सकते लेकिन ठीक ठाक है, लेकिन द 100 में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस कर कर आए हैं और इनका भी डेब्यू होगा तो मुझे लगता है ये भी 1-2 विकेट तो निकाल के लेकर जाएंगे ही जाएंगे। कौन? जोश टंग। तो जोश टंग को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे डिवेन कन्वो की बात करें, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 374 बनाए, 10 मैच 374 रन। जिस तरह से डिवेन कन्वो बल्लेबाज है ना, उस हिसाब से मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था, कम से कम ये 574 होता तो मज़ा आता ज़्यादा। और इंग्लैंड के सामने 69 रन बना चुके इससे पहले, हालांकि इंग्लैंड के सामने डिवेन कन्वो का बल्ला वल्ला अभी तक ज़्यादा वादा ना चला। मोइन अली और सैम करन के सामने थोड़ा सा डिवेन कन्वो फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में जिस तरह के बल्लेबाज है ना, लंबी बारी खेलेंगे 60, 70 या 80 रनों की, तो डिवेन कन्वो को हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। जगह देने के साथ साथ ना इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। किसको? डिवेन कन्वो को। वहीं बात करें फिन एलन की, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 208 रन बनाए, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं हो सकता। हालांकि हम 10 मैच में अगर 208 कोई बना रहा और ओपनर बल्लेबाज है तो हम उसे खराब ही कहेंगे। इंग्लैंड के सामने इससे पहले बस 16 रन बना चुके हैं, मतलब इंग्लैंड के सामने इनका बल्ला वल्ला नहीं चलता है। सैम करन और ल्यूक वुड के सामने ये थोड़ा सा फंसते हैं, मुझे लगता है आज की भी मैच में 10, 12, 15 बनाएंगे, इससे ज़्यादा ना बना पाएंगे। तो हमें ना फिन एलन से भी आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे टीम सेफर्ट की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 306 रन बनाए, 10 मैच 306 रन ठीक ठाक कह सकते हैं, लेकिन जब ना बहुत ज़्यादा अच्छा कहेंगे ना बहुत ज़्यादा ख़राब कहेंगे। इंग्लैंड के सामने इससे पहले 126 रन बनाए, मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर चुके हैं इंग्लैंड के सामने, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तो नहीं कह सकते। आदिल रशीद और सैम करन के सामने थोड़ा सा टीम सेफर्ट फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना ये 40-50 रनों की पारी खेल के जाएंगे। कौन? टीम सेफर्ट। तो I think team Seifert को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। अगर 2-3 टीम बना रहे थे, एक आधा टीम में इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। किसको? टीम सेफर्ट को। ग्लेन फिलिप्स की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 267 रन बनाए, 3 विकेट निकाला, 10 मैच 267 रन 3 विकेट, तो मतलब बहुत ज़्यादा ना तो बल्लेबाजी अच्छी करी है ना बहुत ज़्यादा गेंदबाजी अच्छी करी है। किसने? ग्लेन फिलिप्स ने। इंग्लैंड के सामने इससे पहले 72 रन बनाए, 1 विकेट निकाला, मतलब इंग्लैंड के सामने जो ग्लेन फिलिप्स की बल्लेबाजी है या गेंदबाजी उतनी ज़्यादा अच्छी अभी तक नहीं चली है। आदिल रशीद और मोइन अली यानी स्पिनर के सामने ये फंसते हैं, जब स्पिनर्स आते हैं तो अपना विकेट फेंक के चले जाते हैं। और मुझे इसीलिए लगता है कि जो ग्लेन फिलिप्स होंगे ना आज के मैच में 25-30 रन बना के देंगे, लेकिन लंबी पारी ना खेलेंगे। हालांकि ग्लेन फिलिप्स फील्डिंग बहुत अच्छी करते हैं तो फील्डिंग से आपको पॉइंट्स देंगे।
हो सकता है गेंदबाजी करने आए तो वहां से भी आपको पॉइंट्स देंगे, तो मतलब ठीक ठाक पॉइंट्स दे सकते हैं, लेकिन लंबी पारी ना खेलेंगे, 25, 30, 35 रन ही बना पाएंगे। तो I think Glenn Phillips को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे डैरेल मिशेल की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 286 रन बनाए, 4 विकेट निकाला, 10 मैच 286 रन 4 विकेट, मतलब ठीक ठाक ऑलराउंडर परफॉर्मेंस करके देते हैं डैरेल मिशेल। इंग्लैंड के सामने इससे पहले 124 रन बनाए, 2 विकेट निकाला, मतलब इंग्लैंड के भी सामने ठीक ठाक बल्लेबाजी करके दी है। गेंदबाजी तो उतनी अच्छी नहीं करी क्योंकि गेंदबाजी करते बहुत कम है, लेकिन बल्लेबाजी ठीक ठाक करी है डैरेल मिशेल ने। सैम करन और आदिल रशीद के सामने ये भी थोड़ा सा फंसते हैं, कौन, डैरेल मिशेल। और मुझे लगता है आज के मैच में ये भी लंबी पारी तो ना खेलेंगे, लेकिन 25-30 रन बना देंगे और गेंदबाजी करने आएंगे तो एक आधा विकेट भी निपटा सकते हैं। तो डैरेल मिशेल को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मार्क चैपमैन की बात करें, इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 394 बनाए, कमाल की फॉर्म में, मतलब 10 मैच 394 रन, बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। इंग्लैंड के सामने हालांकि 58 रन बनाए, जबकि ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है इंग्लैंड के सामने मार्क चैपमैन की। लियाम लिविंगस्टन और मोइन अली के सामने ये थोड़ा सा फंसते हैं, मतलब वैसा कोई गेंदबाज दिख नहीं रहा इनको फंसाने वाला, लेकिन मुझे लगता है फिर भी आज के मैच में मार्क चैपमैन ज़्यादा लंबी पारी वारी ना खेल पाएंगे, 5, 10, 15 बना के निपट जाएंगे। तो मार्क चैपमैन से भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। अगर हम यहाँ पे जिमी निशाम की बात करें, जिन्होंने आखिरी के 10 मैच में 143 रन बनाए, 11 विकेट निकाला, मतलब अगर हम यहाँ पे देखें तो 15-20 की पारी खेल देते जेम्स निशाम और एक आधा विकेट भी लेकर जाते हैं। इंग्लैंड के सामने इससे पहले 96 रन बनाए, 3 विकेट निकाला, मतलब ना तो रन बहुत अच्छे मारे हैं ना तो विकेट बहुत ज़्यादा निकाले इंग्लैंड के सामने जिमी निशाम ने। और बल्लेबाजी करते टाइम सैम करन और लियाम लिविंगस्टन के सामने ये थोड़ा सा फंसते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये भी ना आज के मैच में आपको ज़्यादा कुछ खास पॉइंट्स ना देंगे, ना तो बल्ले से ना तो गेंद से। तो I think Jimmy Neesham से भी ना हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मिशेल सैंटनर की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 110 रन बनाए, 8 विकेट निकाला। 110 रन इसलिए क्योंकि बल्लेबाजी काफ़ी ज़्यादा नीचे करने आते हैं, गेंदबाजी करते हैं तो किफ़ायती रहते हैं, लेकिन विकेट कम मिलते हैं। हालांकि इंग्लैंड के सामने इससे पहले 57 रन बना चुके हैं, जो कि कुछ खास नहीं, लेकिन गेंदबाजी करते हुए 17 विकेट चटका चुके हैं, मतलब अंग्रेजों को फंसा लेते हैं कौन, मिशेल सैंटनर। तो मुझे लगता है आज के भी मैच में भले बल्ले से रन ना बनाए, लेकिन गेंदबाजी करते हुए 1, 2 या 3 विकेट निकाल सकते हैं। इसके साथ साथ किफ़ायती तो होंगे, अगर बल्लेबाजी का नंबर आया तो 5, 10, 15 या 20, 25 ठोक भी सकते हैं। तो मिशेल सैंटनर को भी ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। आयश सोढ़ी की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 14 विकेट निकाला, 10 मैच 14 विकेट ठीक ठाक है, मतलब सभी मैचों में 1-2 विकेट निकाल के लेकर जाते हैं। और इससे पहले इंग्लैंड के सामने 10 विकेट निकाल चुके हैं कौन, आयश सोढ़ी। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में एक आधा विकेट तो इनको मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा महंगे भी साबित हो सकते हैं कौन, आयश सोढ़ी। तो I think Ayush Sodhi से हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे टीम सऊदी की बात करें तो इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 15 विकेट निकाला, मतलब सभी मैचों में 1, 2 या 3 विकेट लेकर जाते हैं, 2 विकेट तो निकाल ही लेते हैं। इंग्लैंड के सामने इससे पहले 14 विकेट निकाल चुके हैं, मतलब इंग्लैंड के सामने भी बढ़िया गेंदबाजी करते हैं टीम सऊदी। और मुझे लगता है आज के मैच में फिर से ये 2-3 विकेट लेके जाएंगे कौन, टीम सऊदी। तो टीम सऊदी को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। लॉकी फर्ग्यूसन की बात करें, इन्होंने आखिरी के 10 मैच में 12 विकेट निकाला, 10 मैच 12 विकेट, इसे ना हम बहुत अच्छा कहेंगे ना बहुत खराब, मतलब सभी मैचों में एक या किसी मैच में 2 विकेट निकाल लेते हैं लॉकी फर्ग्यूसन। और इंग्लैंड के सामने इससे पहले 7 विकेट ले चुके हैं, जो कि ठीक ठाक है, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं कहेंगे। मुझे लगता है लॉकी फर्ग्यूसन को एक आधा विकेट आज के मैच में मिल तो जाएगा, लेकिन इसके साथ साथ ना काफ़ी ज़्यादा महंगे भी साबित हो सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इनकी पिटाई भी हो सकती है। तो लॉकी फर्ग्यूसन से हमें आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। तो भाई लोग हमने यहाँ पे ना सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया कि इनकी परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है, कौन हो सकता है फ्लॉप। उम्मीद है इस वीडियो से आपको हेल्प मिलेगी फंटास्टिक क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भैया इंतजार हुआ खत्म। ये रही मेरी टीम जो मैंने टीम बनाई है ना, बहुत ही एनालिसिस करने के बाद बनाई है। होता क्या वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं भी थक जाऊंगा। इंपॉर्टेंट क्या है आपके लिए ज़बरदस्त टीम बनाना, जो कि दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की 2-3 टीम चाहिए तो मेरा Telegram ज्वाइन कर लो। मैच स्टार्ट होने के 1 से 1.5 घंटे पहले आपको इस मैच की Dream11 की विनिंग टीम मिलती है, कहाँ पर? मेरे Telegram पर, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन। तो ज़रूर ज्वाइन करें मेरा Telegram, बस फेक से बचें क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट है वहाँ पे जो लिंक मिलेगी बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.